Chapter number five batteries में आप लोगों ने सीरीज़ कनेक्शन ऑफ बैटरी पढ़ा था, ठीक है, इसके प्रीवियस लेक्चर में। और नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे पैरेलल कनेक्शन ऑफ बैटरी, फिर series and parallel connection of battery, ठीक है। तो इसके पहले हम लोग थोड़ा सा इसका जो डेफिनेशन है वो देख लेते हैं। आप लोगों को सेल के बारे में बता दिया गया था, ठीक है, प्राथमिक सेल, द्वितीयक सेल, तो इसे एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सेल के बारे में बताया गया था आप लोगों को सेल एक ऐसी रासायनिक युक्ति है जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है, जैसा कि आप लोगों को पता है। सेकेंड टर्न था हमारा कि जो हमारा सेल होता है मेनली टू टाइप्स के होते हैं, प्राथमिक सेल और द्वितीयक सेल, यानी प्राइमरी सेल और सेकेंडरी सेल। फर्स्ट बात करेंगे प्राइमरी सेल की, तो वह सेल जो सीधे रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, मतलब वह सेल जो सीधे केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में क्या करता है, कन्वर्ट करता है, तथा इसमें रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है, उत्क्रमणीय होती है, ठीक है, नॉन रिवर्सिबल जिसको बोलते हैं, उत्क्रमणीय नहीं होती है, ठीक है। रासायनिक प्राइमरी सेल में जो होता है रासायनिक अभिक्रिया जो रिएक्शन जो होता है इसका, वो क्या होता है, नॉन रिवर्सिबल होता है, यानी उत्क्रमणीय नहीं होती है, ठीक है, अनुत्क्रमणीय होती है, अर्थात इन्हें पुनः आवेशित नहीं किया जा सकता, ठीक, नॉन रिवर्सिबल मतलब इन्हें पुनः आवेशित नहीं किया जा सकता। प्राथमिक सेल कहलाते हैं। जैसे इसके एग्जांपल्स हैं, लेक्लांसे सेल होता है, डेनियल सेल, शुष्क सेल से ड्राई सेल कहते हैं, एडिसन सेल इत्यादि, ठीक है। द्वितीयक सेल था सेकेंडरी सेल, वह सेल जिसमें पहले विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा के रूप में संचित किया जाता है, यानी पहले जो हमारा इलेक्ट्रिकल एनर्जी होता है उसको केमिकल एनर्जी के रूप में क्या करते हैं, स्टोर किया जाता है, और आवश्यकता पड़ने पर यह संचित रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ठीक है। तथा इन सेलों में रासायनिक अभिक्रिया उत्क्रमणीय होती है, यानी कि इसमें क्या होती है, रासायनिक अभिक्रिया रिवर्सिबल होती है, अर्थात इन्हें पुनः आवेशित किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल जैसे सीसा अम्ल संचायक सेल होता है, निकल आयरन सेल होता है, निकल कैडमियम सेल होता है, ये सभी सेल क्या होते हैं, सेकेंडरी सेल के अंतर्गत आते हैं। ग्रुपिंग ऑफ सेल की बात करें तो सेलों को जो सामूहीकरण होता है, सेलों की धारा क्षमता या वोल्टेज क्षमता को <clears throat> बढ़ाने के लिए सेलों का संयोजन किया जाता है, ठीक है। सेलों का जो संयोजन होता है, कनेक्शन ऑफ जो सेल होते हैं वो उनके करंट कैपेसिटी और वोल्टेज कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, सेलों का कनेक्शन करते हैं, ठीक है, सेलों का सामूहिकरण जिसे कहते हैं। तो सबसे पहले जो हम सेलों का सामूहिकरण करते हैं, ग्रुपिंग ऑफ सेल करते हैं, वो होता है श्रेणी संयोजन, समांतर संयोजन और श्रेणी समांतर संयोजन, यानी मिश्रित संयोजन। श्रेणी संयोजन की आप लोगों ने बात की थी, हम लोग बात इसमें कर चुके थे। इस प्रकार से इसका संयोजन होता है। देखिए कि सेलों के श्रेणी संयोजन में प्रत्येक सेल के धनात्मक प्लेटों को, प्रत्येक सेल के देखिए धनात्मक प्लेटों को क्या करते हैं, अगले सेल के ऋणात्मक प्लेट से जोड़ते हैं, या, या ऋणात्मक प्लेट को अगले सेल के धनात्मक प्लेट से जोड़ते हैं, ठीक है। सेलों के श्रेणी संयोजन में क्या होता है कि प्रत्येक सेल के धनात्मक प्लेट को अगले सेल के ऋणात्मक प्लेट से, ठीक है, जैसे ये ऋणात्मक प्लेट है, ये धनात्मक प्लेट है, ठीक है, तो धनात्मक ऋणात्मक प्लेट अगले सेल के धनात्मक प्लेट से, ठीक है, ये ऋणात्मक प्लेट अगले सेल के धनात्मक प्लेट से, ठीक है, यानी कि अपोजिट पोलरिटी वाले से क्या करेंगे हम इसको कनेक्ट करते हैं। तथा इस संयोजन से प्राप्त बैटरी की वोल्टता, ठीक है, इस संयोजन से, इस प्रकार के संयोजन से, यानी कि जो हमारा ये ऋणात्मक जो धनात्मक प्लेट को अगले सेल की ऋणात्मक प्लेट से जोड़ते हैं, इस प्रकार जो हमारी बैटरी होती है, तो इस प्रकार इस संयोजन से प्राप्त बैटरी की जो वोल्टता है, प्रत्येक सेल की वोल्टता क्या होता है, योगफल होता है। प्रत्येक सेल की वोल्टता का योगफल होता है तथा बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध प्रत्येक सेल के आंतरिक प्रतिरोध का योगफल होता है, ठीक है। ये आप लोग का आंतरिक प्रतिरोध है, ठीक। और ये आंतरिक, ये हर एक सेल का अपना अलग अलग क्या है, वोल्टेज है, और हर एक सेल का अपना अलग अलग क्या है, आंतरिक प्रतिरोध है। तो इसमें क्या कहा गया है कि प्रत्येक सेल की वोल्टता का योगफल होता है और बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध क्या होता है, प्रत्येक सेल के आंतरिक प्रतिरोध का योगफल होता है। जो अगर टोटल हम आर निकालते हैं तो क्या होगा, प्रत्येक सेल के आंतरिक प्रतिरोधों का योगफल होगा, और टोटल हम वोल्टेज निकालेंगे तो क्या होगा, प्रत्येक सेल के जो वोल्टेज है उन सभी का योगफल होगा, ठीक है। तो माना ई वोल्टेज तथा आर, माना ई वोल्टेज है ना तथा आर आंतरिक प्रतिरोध वाले बैटरी, आंतरिक प्रतिरोध वाले बैटरी एन श्रेणी के क्रम में जुड़े हैं, ठीक है। ये जो हमारा श्रेणी है आगे भी इसी प्रकार से बढ़ता चला जाएगा। तो क्या होगा, हमने मान लिया है कि यहाँ एन श्रेणी क्रम में क्या है, जुड़े हुए हैं। अब इस संयोजन का संपूर्ण वोल्टता क्या हो जाएगा, एन ई, जितने टोटल वोल्टेज अगर हमको निकालना होगा तो जितना हमारा वोल्टेज इसमें कनेक्ट होगा उस सभी का क्या करेंगे, गुणनफल करेंगे। यानी टोटल वोल्टेज कितना है, एन बैटरी इसमें जुड़ी हुई है माना हमने, तो एन इंटू ई कर देंगे, ठीक है। तथा संयोजन का निर्मित बैटरी का संपूर्ण आंतरिक प्रतिरोध क्या हो जाएगा, टोटल इसमें जितने भी लगे होंगे उनसे इंटरनल रेजिस्टेंस जो आर होगा उसका मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। अतः परिपथ में प्रवाहित धारा क्या हो जाएगी, आई बराबर क्या होता है, वी अपॉन आर होता है। तो टोटल we कितना हो जाएगा, एन इंटू ई। अगर एन संख्या में हमारे सेल जुड़े हुए हैं तो N into E upon R का मान क्या हो जाएगा, एन आर प्लस आर. आंतरिक प्रतिरोध जितने जुड़े हुए हैं उन सभी का गुणनफल बट प्लस क्या हो जाएगा, जो हमारा एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है, ठीक है, उन सभी का जो योगफल हमारा होता है ये क्या हो जाएगा, वी अपॉन आर, यानी कि N E upon N R plus R, I का मान यहाँ से हमें फाइंड आउट हो जाएगा। तो सेलों के श्रेणी संयोजन में परिपथ की संपूर्ण धारिता, ठीक है, परिपथ की संपूर्ण धारिता क्या होती है, सेल की धारिता के बराबर होती है। तो इस प्रकार से हम श्रेणी संयोजन करेंगे। नेक्स्ट हम देख लेते हैं किस प्रकार से हम पैरेलल संयोजन करते हैं सेलों का, ठीक है। ये है पैरेलल कनेक्शन ऑफ सेल, समांतर संयोजन। सेलों के समांतर संयोजन में प्रत्येक सेल के धनात्मक प्लेट के दूसरे सेल के धनात्मक प्लेट से ऋणात्मक प्लेट को ऋणात्मक प्लेट से जोड़ते हैं, ठीक है। पैरेलल में क्या होता है कि इसका टर्मिनल पॉजिटिव टर्मिनल, एक सेल का पॉजिटिव टर्मिनल दूसरे सेल के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ेगा, निगेटिव टर्मिनल क्या होगा, निगेटिव से जुड़ेगा। जबकि श्रेणी में क्या था, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव जुड़ रहे थे। यहाँ पे क्या होगा, सेम पोलैरिटी के होंगे, ठीक है। प्रत्येक सेल क्या होंगे, धनात्मक प्लेट को दूसरे सेल के धनात्मक प्लेट से तो ऋणात्मक प्लेट को ऋणात्मक प्लेट से जोड़ते हैं, ठीक है ना। तथा इस संयोजन से, इस संयोजन में इस प्रकार के कनेक्शन में प्राप्त बैटरी की जो तुल्य धारिता होती है इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस जो होता है समांतर क्रम में जुड़े प्रत्येक सेल की धारिता का योगफल होता है, ठीक है। समांतर क्रम में जुड़े प्रत्येक सेल की धारिता का योगफल होगा, जबकि बैटरी का वोल्टेज क्या होगा, एक सेल के वोल्टेज के बराबर होगा। बैटरी का वोल्टेज एक सेल के वोल्टेज के बराबर होगा। अब इसमें हमने मान, मान लेते हैं कि माना एम सेल, यानी जो इसमें सेल लगे हुए एक दो तीन चार ये ई अलग अलग पोटेंशियल जितने भी लगे हुए हैं यहाँ पे, उन सभी को हमने मान लिया कि एम सेल इसमें लगे हुए हैं, ठीक है। टोटल एन सेल लगे हैं, एन को हमने मान लिया यहाँ पे कि माना एम सेल समांतर क्रम में बाह्य प्रतिरोध आर के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर के साथ क्या हुआ, जुड़ा हुआ है, तथा प्रत्येक सेल की वोल्टता ई एवं आंतरिक प्रतिरोध क्या है, आर है, तब संपूर्ण संयोजन का आंतरिक प्रतिरोध क्या हो जाएगा, आर अपॉन एम हो जाएगा, ठीक है, आर अपॉन एम. तथा संपूर्ण वोल्टता क्या हो जाएगी, संपूर्ण वोल्टता बराबर एक सेल की वोल्टता इक्वल टू क्या, ई। अतः प्रतिरोध आर में प्रवाहित धारा अगर हम निकालें, इस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में कितनी करंट फ्लो हो रही है अगर हम ये निकालें तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी अपॉन are, यानी कि ई अपॉन टोटल आर कितना हो जाएगा, R plus R by M, ठीक है। यहाँ से आई का मान क्या होगा हमें, M E upon M R plus R मिल जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से हम क्या करेंगे, समांतर संयोजन करते हैं किसी भी सेल का। अब देखिए श्रेणी संयोजन क्या होता है, श्रेणी समांतर यानी कि श्रेणी भी और समांतर दोनों संयोजन हम कैसे करते हैं, सेलों के इस संयोजन यानी कि इस, इस प्रकार के सेल में क्या होंगे, श्रेणी भी होंगे और समांतर कनेक्शन दोनों कनेक्शन होते हैं, यानी कि सेलों के इस संयोजन से सेलों की वोल्टता क्षमता यानी वोल्टेज कैपेसिटी और करंट कैपेसिटी दोनों में वृद्धि होती है। तथा जब 110 वोल्ट या इससे अधिक वोल्टेज की बैटरी बनानी होती है, ठीक है, जब 110 वोल्ट या इससे अधिक वोल्टेज की बैटरी बनानी होती है तब इस संयोजन क्या करते हैं हम, उपयोग करते हैं, ठीक है। देखिए इस प्रकार से इसका संयोजन करते हैं। ये सीरीज में लगा हुआ है, इस सीरीज के पैरेलल में लगे हुए हैं कुछ सेल, ठीक है। टोटल एन हमने मान लिया है इसमें। जो हमारा एक्सटर्नल रेजिस्टेंस वो क्या है, आर है यहाँ पे, तो मान लेते हैं माना एन प्रत्येक समांतर पथ में श्रेणीबद्ध जुड़े सेलों की संख्या है, एन क्या है, एन जो है एन बराबर माना है प्रत्येक समांतर पथ में, समांतर पथ में, ठीक है, जो समांतर पथ में श्रेणीबद्ध जुड़े सेलों की, श्रेणीबद्ध जुड़े सेलों की संख्या है। एम क्या है, श्रेणी क्रम में जुड़े सेलों के समांतर पथों की संख्या है, मतलब श्रेणी क्रम में जुड़े, ये श्रेणी क्रम में जुड़े समांतर पथों की क्या है, संख्या है। ई क्या है, प्रत्येक सेल का वोल्टेज है, और आर क्या है, प्रत्येक सेल का आंतरिक प्रतिरोध है। कैपिटल आर क्या है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है, ठीक है। आई क्या है यहाँ पे, परिपथ में संपूर्ण धारा हो जाएगी। तो श्रेणी समांतर संयोजन में सेलों का जो कुल आंतरिक प्रतिरोध होता है हम कैसे निकालेंगे, N into R square upon M से, ठीक है, एन आर अपॉन एम से, तथा संपूर्ण वोल्टेज क्या हो जाएगा, एन इंटू ई, क्योंकि टोटल एन लगे हुए हैं तो टोटल हमको वोल्टेज निकालना है, तो जितने भी हमारे वोल्टेज लगे उसमें एन का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, यानी, यानी जितने भी हमारे वोल्टेज लगे होंगे सबका क्या करेंगे यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन करके हम टोटल वोल्टेज यहाँ से फाइंड आउट कर लेंगे। अतः बाह्य प्रतिरोध जो होता है आर में प्रवाहित धारा क्या हो जाएगी, आई बराबर N into E upon R plus N R upon M. Total R कितना है, R plus N R upon M. इसको अगर हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, आई बराबर M into N E upon M R plus N R ampere, ठीक है। तो श्रेणी समांतर संयोजन यानी कंबाइंड अगर संयोजन हो, यानी श्रेणी संयोजन भी हो और समांतर संयोजन भी हो, तो उस प्रकार से हम करंट का जो मान होगा इस फॉर्मूले पे निकालेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे सेलों का आंतरिक प्रतिरोध। क्या होता है सेलों का आंतरिक प्रतिरोध? देखिए, जब किसी सेल को किसी लोड से, ठीक है, जब किसी सेल को किसी लोड से कनेक्ट किया जाता है तब सेल के अंदर भी विद्युत धारा क्या होती है, प्रवाहित होती है, ठीक है, तथा सेल का वह प्रतिरोध जो सेल के अंदर धारा प्रवाह का विरोध करता है, ठीक है, सेल के अंदर जो करंट फ्लो होता है उसमें जो हमारा इस जो धारा का धारा के प्रवाह का विरोध करता है, सेल का क्या कहलाता है, आंतरिक प्रतिरोध प्रतिरोध कहलाता है, ठीक है। बाह्य प्रतिरोध तो अलग होता है, लेकिन हर एक सेल का अपना अलग अलग क्या होता है, इंटरनल रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। इसे आर से यानी स्मॉल are से क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, और इसका मात्रक क्या होता है, ओम होता है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध निम्नलिखित घटकों पर निर्भर करता है। पहला देखिए, सेल का जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है प्लेटों के बीच की प्लेटों के बीच की दूरी की क्या होता है, समानुपाती होता है। और दूसरा होता है सेल का आंतरिक प्रतिरोध सेल में विद्युत अपघट्य की मात्रा पर भी निर्भर करता है, यानी कि इलेक्ट्रोलाइट की मात्रा पर भी निर्भर करता है। थर्ड है सेल का आंतरिक प्रतिरोध सेल के विद्युत अपघट्य की सांद्रता पर भी निर्भर करता है एवं समानुपाती होता है। तो ये हमारे हैं सेल जो आंतरिक प्रतिरोध होते हैं किन किन घटकों पर निर्भर करते हैं, ये इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे बैटरी क्या होती है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि बैटरी दो या दो से अधिक सेलों से मिलकर बनी होती है, यानी दो या दो से अधिक सेलों के समूह को क्या कहते हैं, बैटरी कहते हैं। नेक्स्ट हम लोग जो पढ़ेंगे मेन मेन बैटरी के बारे में, वो हमारा है सीसा अम्ल संचायक सेल यानी लेड एसिड स्टोरेज सेल। इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। तो लेड एसिड स्टोरेज सेल के बारे में पढ़ेंगे, इसके क्या चार्जिंग डिस्चार्जिंग क्या होते हैं, ठीक है, इसका यूज किस प्रकार से करते हैं हम, एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या होते हैं इस प्रकार के सेल का, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं सीसा अम्ल संचायक सेल का। देखिए क्या होता है, एक आधान पात्र लेते हैं, ठीक है। इस आधान पात्र में हम एक लेड पेरोक्साइड का इलेक्ट्रोड और एक क्या करते हैं, लेड का इलेक्ट्रोड, दो इलेक्ट्रोड हमने ले लिया, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव इलेक्ट्रोड हमारे पास है, ठीक है। लेड का इलेक्ट्रोड क्या है, निगेटिव है, और ये क्या है, जो लेड पेरोक्साइड है वो क्या है हमारा पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है, यानी एनोड है ये, और ये क्या है, कैथोड, ठीक है। और ये है ढक्कन एवं वेंट प्लग है, जहाँ जिस आधान पात्र में हम इलेक्ट्रोड को रख, रखते हैं उसके लिए ये क्या है ढक्कन यहाँ पे। और ये जो हमने यहाँ पे S two S O four sulphuric अम्ल जो रखा है वो क्या है यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट है, विद्युत अपघट्य। इनके विद्युत अपघट्यों के बीच में क्या किया है, दोनों इलेक्ट्रोड को यहाँ पे रख दिया है। अब देखिए इसमें क्या होता है कि सबसे पहले जो सीसा अम्ल संचायक सेल की संरचना में जो एक मॉड्यूलेटेड रबर का आधान पात्र होता है, ठीक है, ये जो होता है, ये जो आधान पात्र है ये क्या है, मॉड्यूलेटेड रबर का आधान पात्र होता है, जिसमें विद्युत अपघट्य, जिसमें विद्युत अपघट्य यानी कि इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है, जिसमें विद्युत अपघट्य तथा सेलों की प्लेटें स्थित होती हैं, ठीक है। विद्युत अपघट्य क्या है, electrolyte H two S four होता है और क्या होता है, सेलों की प्लेटें स्थित होती हैं, ठीक है। सेल का एनोड यानी पॉजिटिव सिरा, सेल का पॉजिटिव सिरा, सेल का एनोड यानी पॉजिटिव सिरा क्या होता है, lead peroxide P B O two, lead peroxide का बना होता है एवं इसका रंग क्या होता है, गहरा चॉकलेटी या भूरा होता है, ठीक है। तथा जो सेल का कैथोड सिरा होता है यानी जो निगेटिव सिरा होता है वो क्या होता है, स्पंजी लेड का यानी लेड स्पंजी लेड पीबी का बना होता है और इसका रंग क्या होता है, हल्का स्लेटी या ग्रे कलर का होता है, ठीक है। तो विद्युत अपघट यानी कि इलेक्ट्रोलाइट के रूप में जो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक अम्ल इसमें हम लोग मिलाते हैं, का इस जिसमें सल्फ्यूरिक अम्ल मिला गया है, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक अम्ल है, ठीक है, इसको बोलते हैं तनु सल्फ्यूरिक अम्ल यानी तनु एच टू एस फोर का उपयोग किया जाता है, जिसमें तीन भाग जल का, ठीक है, जिसमें तीन भाग क्या होता है जल तथा एक भाग क्या होता है सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। तथा पूर्णतः आवेशन पर जब इसको हम चार्ज करते हैं, फुल्ली चार्ज हो जाता है, पर इसका विशिष्ट घनत्व क्या होता है, एक वन रेशियो टू वन का होता है, ठीक है, वन रेशियो ट्वेंटी वन का होता है। सेल के ढक्कन पर एक वेंट प्लग लगा होता है, सेल के ढक्कन पर एक वेंट प्लग लगा होता है जिसके द्वारा सेल से गैसें क्या होती हैं, बाहर निकलती हैं, एवं आवश्यकता पड़ने पर ढक्कन के द्वारा सेल में अम्ल डाला जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा जो होता है सीसा अम्ल संचायक सेल की क्या होती है, संरचना होती है, ठीक है। इसके हम लोग चार्जिंग डिस्चार्जिंग के बारे में पढ़ेंगे, जब इसको चार्ज करते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है इलेक्ट्रोडों पे, जब डिस्चार्ज होता है तो इलेक्ट्रोडों पे क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो ये आप लोग ध्यान रखिए, जो सीसा अम्ल संचायक सेल होता है उसकी संरचना कुछ इस प्रकार से होगी, ठीक है ना। तो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे चार्जिंग और डिस्चार्जिंग के बारे में, किसके, लेड एसिड स्टोरेज सेल के, ठीक है।